HELLO दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे S B I A T M machine से कैश विड्रॉल कैसे करते हैं। दोस्तों S B I A T M machine से पैसे निकालने के लिए हमें एटीएम कार्ड को इस प्रकार से एटीएम मशीन के अंदर डालना है। एटीएम कार्ड को एटीएम मशीन के अंदर डालने के बाद अब हमें कुछ सेकंड के लिए इंतजार करना होगा। एटीएम के डिस्प्ले पे आ रहा है not remove your card. Card को तब तक रिमूव नहीं करना है जब तक हमारी प्रोसेस कंप्लीट ना हो। दोस्तों चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जो भी मेरा वीडियो है आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो दोस्तों अब हमें पैसे निकालने के लिए बैंकिंग पे क्लिक करना है, जो आपको रेड बॉक्स में दिखाई दे रहा है। बैंकिंग पे क्लिक करने के बाद हमें लैंग्वेज सेलेक्ट करना है। अब दोस्तों इसके अंदर दो नंबर डालना है, कोई से भी दो नंबर डाल दो, बाद में यस करना है। Yes please enter your pin. अब हमारे एटीएम कार्ड के जो पिन कोड नंबर होता है वह यहाँ पे हमें इंटर करना है। जो चार नंबर पिन नंबर होता है चार नंबर का, वह यहाँ पे हमें इंटर करना है। अब दोस्तों पिन नंबर इंटर करने के बाद आपको कैश विड्रॉल पे क्लिक करना है। Cash withdrawal. अब दोस्तों कौन सा अकाउंट है हमारा, सेविंग करंट, वह यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। और आपको पता नहीं कौन सा अकाउंट है अपना, तो आपको सेविंग करना है। तो दोस्तों यहाँ पे अब हमें प्लीज इंटर अमाउंट, अमाउंट डालने के बाद यस पे क्लिक करना है। अब प्रोसेस हो रही है। दोस्तों S B I A T M machine से एसबीआई के कार्ड से पैसे निकालें तो दस हज़ार रुपये तो कोई ओ टी पी नहीं आता है। दस से से ऊपर हम बीस तक पैसे निकालें तब हमारे अकाउंट से लिंक नंबर पे एक ओ टी पी आता है, जो चार नंबर का ओ टी पी होता है वह वह यहाँ पे हमें इंटर करना होता है। तो जो हमारे अकाउंट से लिंक मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी गया है वह यहाँ पे हमें डालना है। डालने के बाद इंटर पे इंटर पे क्लिक करना है। ओ टी पी आने के बाद इंटर पे क्लिक करना है। जो हमारे अकाउंट से लिंक मोबाइल नंबर पे ओ टी पी आया था वह यहाँ पे हमें इंटर करना होता है, डालना होता है इंटर ओ टी पी। अब दोस्तों प्रोसेस हो रही है, हमें वेट करना होगा। प्लीज़ वेट, इंतज़ार करना है। इस प्रकार से आप अपना एटीएम से पैसे निकाल सकते हो बहुत ही आसानी से। दोस्तों अब एटीएम मशीन का शटर ओपन होगा। ओपन होने पर हमारा विड्रॉल हो जाएगा। तो मैंने बीस हज़ार रुपये का विड्रॉल किया है। तो इस प्रकार से आप भी अपने एटीएम कार्ड से विड्रॉल कर सकते हो ओ टी पी के द्वारा। और बैलेंस चेक करना है तो यस, वरना नो करना है आपको। कैंसिल करके नो करके आपको।